नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन किया जाता है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, आज हम पेपर लेकर आए हैं, वो है EPFO में जो अकाउंट ऑफिसर का जो रिक्रूटमेंट निकली है उसका पेपर हम डिस्कस करेंगे। 5 सितंबर 2021 का, 5 सितंबर 2021 का पेपर को डिस्कस करेंगे। पार्ट वन है और देखिए फुल पेपर, जो इसका फुल पेपर है मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, वहां से ज्वाइन कर लीजिए, फुल पेपर मिल जाएगा। बाकी यहाँ हम डिस्कस करेंगे GK GS, accounting, social security, computer के क्वेश्चंस को, बाकी जो एप्टीट्यूड है और इंग्लिश का क्वेश्चन को हम लोग छोड़ रहे हैं। तो फुल पेपर यहाँ पर डिस्कशन मिलेगा, पार्ट वन है, पार्ट सेकंड भी आएगा। और इसी तरह से जो 2017 का पेपर है, 2015 का पेपर है, 2012 का पेपर है, 2004 का पेपर है, यानी कि कुल मिलाकर हम यहाँ पर पाँच पेपर डिस्कस करने वाले हैं। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और जैसा कि मैंने बताया टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और देखिए आपके पास भी कोई भी क्वेश्चन पेपर होता है कोई भी एग्जाम का, तो आप gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन इस तरह से है कि मिलान करना है, जिसमें कि जो कुछ शब्द दिए हुए हैं और उसकी मतलब यानी कि व्याख्या यानी कि मीनिंग पूछा गया है। जैसे कि बंदी का आपको मिलान करना है किसके साथ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने आंसर भी लिख दिया, ताकि आप जब इसको भी अगर पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहें तो इसका भी टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, तो आप देख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपने हड़ताल तो ज़रूर सुना होगा। तो दोस्तों हड़ताल जब सुने होंगे तो कर्मचारियों द्वारा क्या होता है, काम बंद कर दिया जाना, यानी कि जो भी कर्मचारी काम करते हैं तो कुछ मांग उनकी होती है तो मांग पूरा नहीं होता है तो हड़ताल करते हैं, यानी कि काम पर जाना बंद कर देते हैं, यानी कि काम बंद कर देते हैं। तो देखिए सी का यहाँ पर चार, तो सी पे चार यहाँ पर अगर आपको थोड़ा सा ही पता है तो आंसर ए होगा या फिर डी होगा। तो यहाँ पर आंसर ए होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको तालाबंदी का अगर मतलब पता होगा तो प्रबंधन द्वारा घोषित कार्यकाल की अस्थायी बंदी, तो अस्थायी बंदी अगर होती है तो उसको तालाबंदी बोलते हैं। जबकि अगर बंदी अगर बोला जाए तो किसी नियोजन स्थान का अस्थायी रूप से अगर बंद हो जाता है तो उसको बंदी बोलते हैं। और जबकि कर्मकार क्या होता है तो कुशल, अकुशल अथवा शारीरिक कार्य करने के लिए किसी उद्योग में नियोजित कोई भी व्यक्ति, तो ये कर्मकार होता है। तो ये भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए, यानी कि लेबर जो होते हैं, कामकार होते हैं, वो जो कुशल हो यानी कि स्किल्ड हो, अनस्किल्ड हो, यानी कि कोई भी व्यक्ति काम करने के लिए, तो यानी कि कुल मिलाकर इसका आंसर आपको पता चल गया होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि कारखाना अधिनियम जो 1948 का है, यानी कि फैक्ट्री एक्ट है 1948 का, उसके अनुसार जो है जो एडोलेसेंट किसको बोलते हैं। तो दोस्तों एडोलेसेंट उसको बोलते हैं जिसकी उम्र 15 बरस पूरी कर ली है और 18 बरस से कम आयु का है। तो यानी कि आंसर ए बिल्कुल सही होगा, यानी कि फैक्ट्री एक्ट 1948। ये भी आपको ध्यान रखना है कि फैक्ट्री एक्ट कब का है, तो 1948 का है, जिसके अनुसार जो है कोई भी अगर पंद्रह वर्ष की आयु पूरी कर लेता है और अठारह वर्ष से कम का है तो उसको कुमार यानी कि एडोलिसेंट बोल, बोलते हैं उसको। तो आंसर ए इसका सही होगा। क्वेश्चन है कि किसी नियंत्रित उद्योग का क्या आशय, यानी कि कंट्रोल्ड इंडस्ट्रीज़ का क्या आशय है? तो देखिए, कोई ऐसा उद्योग जिसका संघ द्वारा नियंत्रण में लिया जाना किसी केंद्रीय अधिनियम द्वारा लोकहित में समीचीन घोषित कर दिया गया है, तो आंसर इसका भी ए ही होगा। तो इसको ध्यान रखिएगा, कंट्रोल इंडस्ट्री यानी कि कंट्रोल करते हैं लोग, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है बाय द गवर्नमेंट लॉ यानी कि एक्ट अधिनियम के द्वारा, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि किसी श्रमिक संघ यानी कि ट्रेड यूनियन जिसको बोलते हैं उसके पंजीकरण के लिए अपेक्षित सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम नंबर जो रिक्वायर्ड होनी चाहिए for the registration of the trade union is seven, तो यानी कि सात मेंबर की ज़रूरत होती है। तो इसको ज़रूर ध्यान रखना है कि किसी भी ट्रेड यूनियन को रजिस्टर करने के लिए मिनिमम जो नंबर्स होते हैं वो सात होते हैं, तो इसको भी यानी कि अपेक्षित सदस्यों की न्यूनतम संख्या सात होनी चाहिए। क्वेश्चन है कि ट्रेड यूनियन अधिनियम जो 1926 का है, ध्यान रखिएगा ट्रेड यूनियन अधिनियम यानी कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ट्रेड यूनियन एक्ट है कब का, तो 1926 का, के संबंध में अंतर्गत निम्नलिखित में से किन विवाद को व्यवसाय विवाद माना जाता है। तो व्यवसाय विवाद कब माना जाता है, यानी कि जो डिस्प्यूट है उसको कंसीडर किया जाता है, आपको ध्यान रखना है डिस्प्यूट, ट्रेड डिस्प्यूट, तो यानी कि नियोजन यानी कि एम्प्लॉयमेंट से भी रिलेटेड है या फिर नॉन एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है या फिर आपको कंडीशन ऑफ लेबर के बारे में भी यानी कि श्रम परिस्थितियाँ के बारे में भी है, तो यानी कि करेक्ट आंसर इसका होगा वन टू और थ्री, यानी कि सी आंसर सही होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अनुवादक नहीं है, भाषा अनुवादक नहीं है, तो इसमें से देखिए आपको ध्यान रखना है कि असेंबलर भी है, इंटरप्रेटर भी है और कंपाइलर भी है, लेकिन लिंकर जो है यहाँ पर जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर नहीं है, तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। देखिए क्वेश्चन जब पढ़ते हैं तो सही और गलत कथन का यहाँ के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो देखिए आउटपुट डिवाइस का किसी डिवाइस परिचालक के रूप में क्या है, तो कंप्यूटर आउटपुट की प्रयोक्ता के लिए बोधगम्य रूप में व्याख्या, तो इसको जरूर ध्यान रखना है। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। क्वेश्चन है कि निष्पादन किए जाने वाले परवर्ती अनुदेश पर दृष्टि रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन से रजिस्टर का उपयोग किया जाता है। तो देखिए कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसका है प्रोग्राम काउंटर, तो प्रोग्राम काउंटर इसका सही आंसर होगा। तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा कि register is use to keep track of the next instruction to be executed, तो इसको प्रोग्राम काउंटर बोलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन है कि इनमें से कौन ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है। तो देखिए audio file format, video file format, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है, तो नहीं है के बारे में तो देखिए एम आई डी आई, तो मिडी एक है, बिल्कुल है, डब्ल्यू ए बी भी है, देखिए एस डब्ल्यू एफ नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, जबकि एम पी ई जी है। तो यहाँ पर वन ए बी और डी है ऑडियो फाइल, जबकि एस डब्ल्यू एफ नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। क्वेश्चन है कि वन बीट सूचना के संचयन के लिए प्रयुक्त किसी अनुक्रमिक इलेक्ट्रॉनिक परिपथ को किस रूप में निर्दिष्ट किया जाता है, यानी कि sequential electronic circuit that is use to store one bit of the information, यानी कि वन बीट इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए सीक्वेंशियल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को फ्लिप फ्लॉप बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा, तो फ्लिप फ्लॉप इसको करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है कि निर्गुण भक्ति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो देखिए ऑफिशियल आंसर की जब यूपीएससी ने जारी किया तो उसमें इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया निर्गुण भक्ति से, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, निर्गुण भक्ति के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो ये क्वेश्चन को यूपीएससी ने डिलीट कर दिया। अब देखिए जो क्वेश्चन पेपर मैं डालूंगा इस इसका पूरा पीडीएफ, तो उसमें ऑफिशियल आंसर की भी डाल दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लीजिए उसको। अब देखिए क्वेश्चन है कि आईने अकबरी में मुगल शासन की सरहदों के भीतर किसे बढ़ावा देने का प्रयास किया गया था? तो देखिए आईने अकबरी, इसको ध्यान रखिएगा, आईने अकबरी को अबुल फजल के द्वारा जो है लिखा गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो इसमें क्या था, तो शक्तिशाली शासक वर्ग के समर्थन से सामाजिक समरसता इसमें बढ़ाने के उद्देश्य से ही ऐसा किया गया था, तो इसको ध्यान रखिएगा, यानी कि social harmony with the support of a strong ruling class. Question है कि गांधी जी ने दांडी नामक यात्रा का नमक यात्रा का प्रारंभ निम्नलिखित, तो देखिए नमक यात्रा यानी कि साल्ट सत्याग्रह, तो 12 मार्च, ध्यान रखिएगा डेट भी पूछा जाता है, 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक, यानी कि कुल मिलाकर 24 दिन की गांधी जी ने यात्रा किए थे। कब से कब, कहाँ से कहाँ तक, तो ध्यान रखना है साबरमती आश्रम से दांडी तक, तो इसको भी जरूर ध्यान रखना है, तो साबरमती आश्रम इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस पार्टी में समाजवादी गुट के सदस्य नहीं थे? तो देखिए समाजवादी गुट के सदस्य नहीं थे, तो देखिए इसमें सबसे पहले आपको जानना होगा कि है थे कौन। तो देखिए जय जयप्रकाश नारायण भी थे, एन जी रंगा भी थे, नरेंद्र देव थे, जबकि राजेंद्र प्रसाद जो है समाजवादी गुट के जो है यहाँ पर सदस्य नहीं थे, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके देखिए क्वेश्चन है कि मैकाले के वर्ष 1835 के शिक्षा संबंधी कार्यवृत्त में निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा नहीं की गई थी? यानी कि आपको ध्यान रखना है कि रिकमेंडेशंस दिए थे मैकाले का यहाँ पर 1835 में किसके, तो मिनट ऑन एजुकेशन। तो देखिए इसमें क्या था कि टीचिंग इन इंग्लिश मीडियम, ये बिल्कुल था रिकमेंडेशंस कि इंग्लिश मीडियम में ही पढ़ाई होनी चाहिए। उसके बाद लिबरल लिटरेरी ट्रेनिंग होनी चाहिए, यानी कि उदार साहित्यिक प्रशिक्षण भी होना चाहिए। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि teaching of western text alone at the higher level of education, यानी कि हायर लेवल पे जो यहाँ पर टीचिंग का जो मीडियम होगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश रखने के बारे में इन्होंने किया था, यानी कि वेस्टर्न टेक्स्ट के बारे में, यानी कि शिक्षा के उच्च स्तरों पर पाश्चात्य शिक्षा का यहाँ पर जिक्र किया गया था, जबकि डी यहाँ पर बिल्कुल गलत होगा, यानी कि दोनों को नहीं दिया गया था कि आपको इंडियन और वेस्टर्न दोनों को मिलाकर नहीं था, इसको ज़रूर ध्यान रखना है। क्वेश्चन है कि ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर धुबरी और फुलबारी के बीच प्रस्तावित पुल से निम्नलिखित में से कौन सा राज्य असम के साथ सीधे जुड़ जाएगा? तो देखिए यहाँ पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन्स होती है कि असम और अरुणाचल होगा कि असम और मेघालय होगा। तो देखिए धुबरी और फुलबारी के बीच जो पुल बनेगा यानी कि तो उसमें जो है मेघालय को यहाँ पर जो है सीधे रूप से जुड़ जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर मेघालय होगा। जैसा कि अब मेघालय के नीचे सिर्फ जो है यानी कि असम जो है उसके नीचे सिर्फ मेघालय है, तो इसके इसके बीच जो है ब्रह्मपुत्र नदी पे ये धुबरी और फुलबारी के बीच पुल का निर्माण किया जाना है। अब देखिए क्वेश्चन है एक, इसमें तो कितने बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, लेकिन जब क्वेश्चन पूछे गए थे तो उस समय वेटलैंड जो यानी कि रामसर भूमि थी वो छिहत्तर नहीं थी, अभी भी छिहत्तर नहीं है क्योंकि अभी भी सेवेंटी फाइव ही रामसर स्थल है। तो तीसरा देखिए ऑप्शन यहाँ पर गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन गलत होते ही आपको सिर्फ और सिर्फ सी और डी यहाँ पर होना है, जिसमें कि रामसर कन्वेंशन का भारत जो है हस्ताक्षरकर्ता देश है, बिल्कुल है। तो देखिए 2 फरवरी 1971 को ईरान की रामसर नामक शहर में एक कन्वेंशन हुआ था regarding the conservation of the wetland, यानी कि आर्द्र भूमि को संरक्षण प्रदान करने के लिए 2 फरवरी 1971, डेट ध्यान रखिएगा, 2 फरवरी 1971 को ईरान की रामसर नामक शहर में जो है कंजर्वेशन प्रदान करने के लिए एक जो है यहाँ पर हस्ताक्षर किया गया था, जिसमें भारत भी शामिल था। तो करेक्ट आंसर पहला तो होगा ही। रामसर कन्वेंशन आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है, बिल्कुल है, और अभी 75 जो है यहाँ पर रामसर स्थल है भारत में, तो करेक्ट आंसर डी होगा, केवल एक और दो बिल्कुल सही होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का उद्देश्य नहीं है, तो इनमें से कौन सा उद्देश्य नहीं है? तो देखिए जमीनी स्तर पर सिंचाई में निवेशों को समन्वित करना बिल्कुल है, सुनिश्चित सिंचाई के अंतर्गत कृषि योग्य क्षेत्र का विस्तार करना भी है, और खेतों में जल उपयोग दक्षता में भी सुधार लाना है। जबकि इसका जो है हाई यील्डिंग वैरायटी से कोई भी लेना देना इसका नहीं है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि उर्वरक अधिक उपज देने वाली किस्मों और पीड़कनाशियों के उपयोग के लिए सहायकी यानी कि सब्सिडी प्रदान करना बिल्कुल एक गलत है, तो आंसर यही इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर वर्ष 1965 में, ध्यान रखिएगा 1965 में एशिया का पहला जो है निर्यात प्रकरण जोन यानी कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन यानी कि E P Z, E P Z का जो है यहाँ पर स्थापित किया गया था कांडला में। तो यानी कि गुजरात के कांडला शहर में उन्नीस में ही एशिया का जो है पहला जो है एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का जो है स्थापना किया गया था। तो correct answer B Kandla Gujarat होगा। अब देखिए एलपीजी ग्राहकों को सेवा प्रदान करने की सुलक्षित प्रणाली के रूप में प्रारंभ की गई नई योजना, देखिए की गई योजना का नाम क्या है, तो देखिए योजना का नाम आपसे पूछा गया है, तो इसका आंसर होगा सहज। सहज इसका करेक्ट आंसर होगा ये Sahaj scheme for the online booking of the LPG cylinder, जिसको 2016 में petroleum and natural gas ministry के द्वारा जो है लॉन्च किया गया था, Sahaj for the online booking of the LPG जो है सिलेंडर। तो सहज इसका करेक्ट आंसर होगा। उड़ान तो आपको पता होगा, उड़े देश का आम नागरिक जो है, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए उपदाय संदाय अधिनियम, जिसको यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ग्रेजुटी एक्ट होता है, पेमेंट ऑफ ग्रेजुटी एक्ट 1972 का है। इसको ध्यान रखना है कि जब भी कोई जो है सरकार सरकारी कर्मचारी जो है रिटायर करते हैं तो उसको जो है एक जो है लमसम अमाउंट जो है दिया जाता है। तो के अधीन कर्मचारियों को देय उपदान की अधिकतम राशि जो है कितनी होगी, तो 20 गुना होगी, सॉरी 20 लाख रुपया होगी। तो 20 लाख इसका करेक्ट आंसर होगा। 20 लाख तक ही जो है ग्रेचुटी एक्ट मिलता है अंडर द जो है पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट 1972। तो इसको ध्यान रखिएगा, 20 लाख इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि किसी वयस्क कर्मचारी के लिए एक सप्ताह में काम करने हेतु अनुमत घंटे की अधिकतम संख्या, तो देखिए अधिकतम संख्या कितनी है, तो 48 घंटे से ज़्यादा काम जो है नहीं करवा सकती है कंपनी। तो इसको ध्यान रखिएगा, 48 आवर्स इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए सिंपल है, 8 घंटे प्रतिदिन और 6 घंटे का 6 दिन का काम सप्ताह में करवा सकती है, तो आठ छक अड़तालीस घंटे। देखिए क्वेश्चन है कि वह अधिकतम अवधि क्या है जिसमें समुचित सरकार न्यूनतम मजदूरी अधिनियम यानी कि मिनिमम वेजेस एक्ट जो है, इसको ध्यान रखिएगा 1948 का है। देखिए इसी जो पूरा क्वेश्चन डिस्कशन सुनेंगे तो बहुत सारे जो है एक्ट अधिनियम जो है आपको लिख लेने होंगे। जैसे कि मैंने अभी बताया कि मिनिमम वेजेस एक्ट कब का है, तो 1948 का है, जिसमें जो है अधीन मजदूरी की न्यूनतम दरों की समीक्षा करेगी और उन्हें संशोधित भी करेगी। तो 5 साल इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि 5 साल में जो है रिव्यू एंड रिवाइज करने का प्रावधान किया गया है बेसिस के अंतर्गत under the minimum wages act 1948। Question है कि सुकन्या समृद्धि योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट था, लॉन्च किया गया था सुकन्या समृद्धि योजना, जिसमें कि बालिका को यहाँ पर जो है 10 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक खाता जो है खोला जाता था और जिसमें मिनिमम जो है 250 रुपये प्रति जो है साल और मैक्सिमम जो है 1.5 लाख रुपया तक के। तो देखिए वही पूछा गया है कि अधिकतम राशि जो है 1.5 लाख रुपया, 1.5 लाख इसका करेक्ट आंसर होगा ए। और इसमें जो है देखिए एक जो 18 वर्ष की आयु जब बच्ची होती है तब यहाँ पर क्या होता है कि वो प्री मैच्योर हो जाता है, जिसमें कि जो है शादी करने के लिए यानी कि उच्च शिक्षा प्राप्त करवाने के लिए जो है निकाल सकते हैं। और इसको जो है कब एक जब खाता खुलेगा, मान लीजिए खाता पाँच साल में अगर आपने खुलवा लिया है तो छब्बीस साल में ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाएगा और पैसा आपको मिल जाएगा पूरा। तो इस तरह से सुकन्या समृद्धि योजना जो है बच्चियों के लिए खोला गया था, जिसमें मिनिमम 250 और मैक्सिमम डिपॉजिट थी 1.5 lakh in a financial year. अब देखिए अटल पेंशन जो है योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, जिसमें कि 18 से 40 साल के जो है लोगों को एक जो है आपको जमा करने थे, जिसमें कि आपको रुपये आपको जमा करने थे और आपको पेंशन मिलता 60 साल होने के बाद, यानी कि 18 से 40 साल के अगर आप हैं तो आप जो है इसमें अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और जब 60 साल होइएगा तो आपको एक से पाँच हज़ार तक की पेंशन मिलेगी। अब बोलिएगा कि किसको एक हज़ार मिलेगा, किसको पाँच हज़ार, तो इसमें वही है आपको जो है प्रीमियम जो है कितना का आप लेते हैं उस हिसाब से आपको पेंशन मिलेगा आफ्टर सिक्सटी ईयर्स। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। और इसको प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कोलकाता से जो है 9 मई 2015 को शुरू किया गया था अटल पेंशन योजना। तो करेक्ट आंसर होगा बी, क्रमशः 18 साल मिनिमम एज और 40 साल मैक्सिमम एज होनी चाहिए इसमें। अब देखिए क्वेश्चन है कि सकल लाभ, सकल लाभ का मतलब क्या है? तो विक्रय में से बेचे गए माल की लागत को घटाने के बाद प्राप्त लाभ, यानी कि जो भी विक्रय कर रहे हैं और जो लागत है अगर वो बच जाता है तो वो जो है सकल लाभ यानी कि ग्रॉस जो है प्रॉफिट इसको बोला जाता है। देखिए क्वेश्चन है कि वह आधारभूत लेखांकन संकल्पना क्या है जो लाभों की किसी प्रत्याशा का नहीं अपितु सभी संभावित हानियों के प्रावधान का समर्थन करती है, तो उसको रूढ़िवादिता बोलते हैं। इसको जरूर ध्यान रखिएगा, यानी कि कंजर्वेशन उसको बोलते हैं। अब देखिए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाजार में नए प्रतिस्पर्धी के प्रवेश करने एवं उत्पादन और विपणन विभागों के बीच अनबन होने जैसी घटना जब हो जाती है, जब लेखा बहियों में प्रकट नहीं की जाती है, तब किसी इकाई द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी लेखा संकल्पना का प्रयोग किया जाता है? तो मनी मेजरमेंट यानी कि मुद्रा मापन का उपयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था प्राप्ति और भुगतान लेखा तैयार करती है, यानी कि प्राप्ति और भुगतान लेखा को तैयार करती है, यानी कि receipt and the payment account को कौन प्रिपेयर करती है? तो नॉन ट्रेडिंग कंसर्न यानी कि गैर व्यापारिक संस्थाएं करती है। तो करेक्ट आंसर इसका बी होगा। क्वेश्चन है कि आय और व्यय के लेख में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जो है नॉमिनल तरह का अकाउंट होती है, यानी कि अवास्तविक लेखा होती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगी, यानी कि जो इनकम और एक्सपेंडिचर होती है वो नॉमिनल अकाउंट होती है, यानी कि अवास्तविक लेखा होती है। क्वेश्चन है कि the little book of encouragement किन की पुस्तक है? तो द प्रसिद्ध यहाँ पर दल, दलाई लामा के द्वारा जो है ये पुस्तक लिखी गई है। तो यानी कि ध्यान रखिएगा कि करेक्ट आंसर यहाँ पर ए होगा, Dalai Lama, the little book of encouragement.
क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने प्रतिवर्ष किस दिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया गया है? तो देखिए तेईस जनवरी, तेईस जनवरी इसका करेक्ट आंसर होगा। सुभाष चंद्र बोस की जयंती है, 2021 से जो है ये मनाने की घोषणा की गई है, तो जरूर ध्यान रखिएगा तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया गया है सुभाष चंद्र बोस की जयंती के रूप में। क्वेश्चन है कि सोलहवीं शताब्दी की प्रसिद्ध कलाकृति साल वाटर मुंडी, तो देखिए साल वाटर मुंडी एक कलाकृति है सोलहवीं शताब्दी की, एक प्रतिकृति जो कथित तौर पर चोरी हो गई थी। हाल ही में इटली में जो है उस समय यानी कि 2021 के आसपास में जो है इटली में जो है पुलिस के द्वारा बरामद किया गया। इस चित्रकला को बनाने का यानी कि साल वाटर मुंडी जो यहाँ पर कलाकृति है उसको बनाने का श्रेय किसे जाता है? तो लियोनार्डो दा विंची को जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी सही होगा। क्वेश्चन है कि सैन्य शक्ति यानी कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स आती है उसमें भारत का रैंक, तो देखिए अभी भी फोर्थ पोजीशन पे भारत बना हुआ है, तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा, उस समय भी फोर्थ पोजीशन पे ही था। क्वेश्चन है कि नाओमी ओसाका ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2021 का खिताब जीत लिया। अब देखिए दो, 2021 नहीं पूछा जाएगा, वैसे इसका करेक्ट आंसर होगा बी, जेनिफर ब्रैड, ब्रैडी को हराकर जो है फाइनल में जीता था। लेकिन अब 2023 का जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुकी है ख़त्म, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि नोवाक जोकोविच ने जो सर्बिया के खिलाड़ी हैं पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है, और जबकि आर्यना साबालेंका जो कि बेलारूस की खिलाड़ी हैं इन्होंने महिला एकल का खिताब जीत लिया है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का खिताब। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मानव में स्त्री जननांग नहीं है? तो देखिए स्त्री जननांग कौन सा है? तो अंडाशय है, अंडवाहिनियाँ है, गर्भाशय ग्रीवा है, जबकि पुंकेसर जो है ये आपको किसका है? तो मेल पार्ट है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो करेक्ट आंसर डी होगा। क्वेश्चन है कि वनस्पति जगत का उभयचर किसे कहा जाता है? तो देखिए यहाँ पर रिक्सिया भी है, फ्यूनेरिया भी है, मार्केंसिया भी है, लेकिन स्पाइरोगायरा नहीं है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर देखिए नहीं ही पूछा जा रहा है कि कौन नहीं है, तो स्पाइरोगायरा नहीं है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन उन्मूलन का परिणाम नहीं है? तो यानी कि वन उन्मूलन जो है अगर करते हैं तो देखिए जैव विविधता घटती है, तो जैव विविधता घटती है मृदा अपरदन भी बढ़ जाता है और जो बारिश भी कम होती है, लेकिन जल स्तर जो है बढ़ता नहीं है बल्कि घट जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा सही। क्वेश्चन है कि सामान्य पुरुष में निम्नलिखित में गुणसूत्रों में से किसमें बेमेल युग्म है? तो देखिए गुणसूत्र 21, गुणसूत्र 18 भी है, गुणसूत्र 13 भी है, गुणसूत्र एक्स नहीं है, ये महिला में पाया जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा। क्वेश्चन है कि वैक्सीन शब्द की उत्पत्ति एक लैटिन शब्द से हुई है। सबसे पहले आपसे एक क्वेश्चन हो सकता है नेक्स्ट बार में ही पूछ लिया जाए कि वैक्सीन शब्द जो है किस भाषा का शब्द है, तो लैटिन शब्द है। लैटिन शब्द किससे उत्पत्ति हुई है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो वैक्का से जो है यहाँ पर ध्यान रखना है कि V A double C A vacca से है उत्पन्न हुआ है, जिसका मीनिंग है काऊ यानी कि गाय। तो गाय इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए थोड़ा सा डिफिकल्ट तरह का क्वेश्चन था तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। गाय इसका मतलब है वैक्सीन का, जो कि लैटिन शब्द वैक्का से उत्पन्न हुआ है।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। नेक्स्ट पार्ट भी जल्द ही लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए। बस आपको करना क्या है, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि यहाँ पर हम पांच पेपर EPFO EO/AO का डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।